Hello friends, welcome back to our channel subscribe4Stocks. आज हम बात करेंगे फिर से बेहतरीन uh, चार STOCKS के बारे में जहां पर मुझे लगता है कि आज भी अपॉर्चुनिटी है और uh, जहां पर कुछ अच्छे ब्रेकआउट्स देखने को मिले हैं, तो उनके बारे में हम बात करेंगे डिटेल में। बट उससे पहले हम डिटेल में इंडिविजुअल STOCKS के बारे में बात करें। हम आज फिर से बात करेंगे निफ्टी 50 इंडेक्स पर, क्योंकि हमने जब लास्ट वीडियो में बताया था कि निफ्टी 50 पे उस टाइम पर कुछ 17,800 के आसपास चल रहा था और उसी, उसी दिन मैंने परसों के दिन ही ये बता दिया था, इनफैक्ट संडे को मैंने ये बता दिया था कि ये जो है मुझे इसमें बहुत ही ज़्यादा अपॉर्चुनिटी दिखती है कि ये हमें 17,350 तक आता हुआ दिखता है। और वो 17,350 का जो लेवल है उसने आ, आपको पता ही है कि आज देखने को मिला वो 17,350 का लेवल जो कि था ये लेवल 17,355 रुपये तक ये गया और यहाँ से ही वापस से इसने अपना बाउंस बैक दिखाया। तो जो चार्ट बोलते हैं बिल्कुल ही वैसे मूव कर रहा है और बिल्कुल उसी तर्ज पर अब 18,000 का जो लेवल है, अगर ये 18,000 का लेवल क्रॉस करता है तभी अपवर्ड जर्नी इसकी रिज्यूम होगी। तो अभी ये इसी दायरे में फंस सकता है। नाउ अगर हम इंडिविजुअल STOCKS के बारे में बात करें तो इंडिविजुअल STOCKS के बारे में आपने पता ही है, मैंने आपको बताया था कुछ कुछ STOCKS जहां पर आपने अच्छा पैसा कमाया भी होगा और आपने देखा होगा कि किस तरह से चार्ट्स पहले ही बता देते हैं कि ये किस तरह की चाल दिखाएंगे आने वाले टाइम में। इसमें आपको पता है, जैसे मैं आपको दिखाता हूँ एस्ट्रा माइक्रो का चार्ट। एस्ट्रा माइक्रो का चार्ट मैंने बताया था 390 रुपये के जितना नज़दीक मिल जाए उतना बढ़िया, 302 300 रुपये के आसपास इसने एंट्री दिलाई थी और मैंने भी वहाँ पर एंट्री ली है। तीन सौ, मैंने 310 के आसपास की एंट्री है और मैंने इसको अपनी एंट्री, अपनी, आ, आ, ट्रेडिंग पोजीशन बना ली है ऑलरेडी इसमें। तो आप अपने अगर पोजीशन बनाई हुई है तो आप भी इसमें बने रह सकते हैं और अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से ज़रूर डिस्कस कर सकते हैं। अगर आपको मेरी वीडियोस पसंद आ रही हैं और आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो क्विकली मेरा जाकर चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं। बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलिए, जिससे आपको मेरी वीडियो डालते ही आपको पता चले कि कौन से स्टॉक के बारे में हम नेक्स्ट डे के लिए बात कर रहे हैं और जहां पर बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ मुझे दिखती है। Now let's talk about the first stock of the day, जहां पर कि हम बात करेंगे uh, आज की अपॉर्चुनिटी के बारे में। पहला स्टॉक है वो मुझे दिखता है uh, बहुत ही बेहतरीन चार्ट पर, वो सबसे अच्छा मुझे दिख रहा है क्योंकि ये एक रेजिस्टेंस लेकर चल रहा था और इस रेजिस्टेंस को आज ही इसने तोड़ा है अपने चार्ट पर, जिसका नाम है खादिम इंडिया। इससे पहले मैंने कैंपस एक्टिव वेयर का शेयर बताया था, उसने भी काफ़ी अच्छा रिटर्न दिया है। ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट twenty twenty five twenty five percent का रिटर्न ऑलरेडी दे चुका है वो स्टॉक भी। अभी मेरे रडार पर आया है खादिम इंडिया, और खादिम इंडिया का रडार पर आने का महत्व क्यों है, क्योंकि ये एक रेजिस्टेंस ले रहा था बार बार एक चैनल पर। ये जो है आप देखेंगे हर बार यहाँ पर रेजिस्टेंस लेता था और यहाँ पर आने के बाद फिर से नीचे आ जाता था। तो अभी इसने काफ़ी अच्छी एक बुलिश कैंडल के साथ इस पर्टिकुलर चैनल को तोड़ दिया है और इसके ऊपर आज क्लोजिंग दी है, तो बहुत ही बढ़िया क्लोजिंग है दो सौ साठ रुपये के आसपास। और आप अगर देखेंगे तो सारे ही अपने मूविंग एवरेजेस के ऊपर ये ट्रेड कर रहा है। तो आप अगर इसमें पोजीशन बनाना चाहते हैं दो सौ चालीस रुपये के आसपास का अपना स्टॉप लॉस लगा के रख सकते हैं। दो सौ चालीस का स्टॉप लॉस, और आने वाला पड़ाव कहाँ दिखता है मुझे, आने वाला पड़ाव इसमें ऑलमोस्ट तीन सौ पचास तीन सौ साठ रुपये तक भी ये जा सकता है। जबकि पहला जो सबसे इमीडिएट रेजिस्टेंस है वो दो सौ सत्तर का है, उसके बाद इसका दूसरा रेजिस्टेंस दो सौ नब्बे है और फिर ये साढ़े तीन सौ रुपये का स्तर भी बड़े आराम से छू सकता है। तो इसमें थोड़ा सा लॉन्ग टर्म के पॉइंट ऑफ व्यू से ले सकते हैं, थोड़ा सा स्विंग ट्रेडिंग, थोड़ा टाइम देना पड़ेगा आपको, बट इसमें स्टॉप लॉस जो है वो दो सौ चालीस का है और जो टारगेट आप देख रहे हैं तीन सौ पचास का टारगेट लेकर इसमें पोजीशन बना सकते हैं। हालांकि इसमें मेरी कोई अभी तक पोजीशन नहीं है, तो आप इसको अपने रडार पर रख सकते हैं। और this is a disclaimer from my side. Now let's talk about the second stock of the day. ये बहुत ही बेहतरीन स्टॉक है और इसका जो चार्ट है उसका बड़ा ही महत्व है, क्योंकि आप अगर देखेंगे इस चार्ट को तो आपको लगेगा इसने बहुत ही ज़बरदस्त एक ब्रेकआउट है और ये अलग ही चाल अपने चल रहा है, क्योंकि कभी भी ये गिरावट नहीं आई है। चार सौ चालीस जो इसका रेजिस्टेंस है वो तोड़ के ऊपर निकल गया है। और अगर मैं थोड़ा सा इसको लॉन्गर टर्म चार्ट दिखाऊं तो वीकली के चार्ट में मैंने कन्वर्ट किया है इसको। वीकली के चार्ट पर आपको दिखेगा एक काफ़ी बड़ा एक रेजिस्टेंस की तरह आपको दिख रहा था चार सौ अस्सी रुपये। ये जो रेजिस्टेंस था चार सौ अस्सी रुपये, ये भी इसने काफ़ी सिग्निफिकेंटली तोड़कर अपना क्लोज दिया है। और अभी जो नेक्स्ट पड़ाव दिखता है मुझे, नेक्स्ट पड़ाव इसमें इसके चार्ट पर मुझे दिखता है पाँच सौ सैंतीस का भी एक रेजिस्टेंस था, जो रेजिस्टेंस आपको दिख रहा होगा यहाँ पर पाँच सौ सैंतीस का भी रेजिस्टेंस तोड़ दिया है इसने और अभी ये और ऊपर निकल गया है। और अभी जो नेक्स्ट इमीडिएट रेजिस्टेंस दिखता है वो दिखता है कुछ छः सौ चालीस रुपये का। छः सौ चालीस रुपये का रेजिस्टेंस है, छः सौ चालीस तक मतलब जाने का दमखम रखता है। तो छः सौ पैंतीस, छः सौ चालीस ट्रेडिंग अगर आप बेट लेना चाहते हैं, और अदरवाइज़ इतना बड़ा रेजिस्टेंस अगर तोड़ा है किसी भी चार्ट पर तो इसमें आप लंबी अवधि में बन बने रह सकते हैं और इसमें अपना प्रॉफिट को ट्रेल कर सकते हैं। पॉजिटिव डाइवर्जेंसेस हैं बहुत ही बढ़िया। और आप अगर देखेंगे आरएसआई आरएसआई की भी वैल्यू बहुत ही बढ़िया है, इसमें 76 की है। थोड़ा सा कूल डाउन हो सकता है। पाँच सौ सैंतीस का जो आप पहला छोटा स्टॉप लॉस लगा के रख सकते हैं अगर आप शॉर्ट टर्म ट्रेडर हैं। लॉन्ग टर्म ट्रेडर हैं, पा-, 480 का, अ, स्टॉप लॉस लगाकर अपनी पोजीशन बना सकते हैं और, अ, इसको अपने ट्रेल कर सकते हैं। सो ये हो गया हमारा आज का second stock. Now let's talk about the third stock of the day. ये एक और स्टॉक है जो कि आपको सभी को पता होगा कि मेरे रडार पर पहले भी आया था 620 के आसपास। 620 के आने के बाद अभी ये फिर से मेरे रडार पर क्यों आया है, क्योंकि एक एयर ऑलमोस्ट इसमें ब्रेकआउट आने ही वाला है और आ गया है ऑलमोस्ट, ये कह सकते हैं। सात सौ रुपये का एक रेजिस्टेंस है, अगर ये सात सौ रुपये तोड़ देता है तो इसमें बहुत ही बढ़िया एक रैली देखने को मिल सकती है आपको। अभी कितने पर बंद हुआ है? अभी बंद हुआ है six ninety nine point eight five, तो बहुत ही नज़दीक है अपने रेजिस्टेंस के, और अगर ये तोड़ के ऊपर निकल जाता है 700 के ऊपर तब इसमें लेने वाली पोजीशन बना सकते हैं। कहाँ तक जा सकता है आप ये भी ध्यान रखिएगा, ये कहाँ तक जाने का दमखम रखता है। ऑलमोस्ट, अ, नाइन हंड्रेड रुपीज़ तक का इसमें आपको आने वाले टाइम में देखने को मिलेगा कि नाइन हंड्रेड रुपीज़ इसका नेक्स्ट पड़ाव है। तो इसको भी अपने रडार पर बन, बना के रख सकते हैं। एकदम लाइफ टाइम हाई पर चल रहा है Uflex और बहुत ही बेहतरीन कंपनी है। ये मेरा, अ, पहले भी मैंने इसको अपने चा-, अ, अ, अपने चैनल पर सुझाया था और अभी ये फिर से मेरे रडार पर आया है, तो बहुत ही, अ, ज़बरदस्त इसका भी चार्ट मुझे दिखता है। इसमें मेरी कोई अपनी पर्सनल पोजीशन नहीं है, this is just disclaimer from my side. Now let's talk about the fourth stock and which is, uh, uh, the last stock of the day. यहाँ पर आपको दिख रहा है Lt foods, जिसको, अ, दावत के नाम से आप सभी जानते होंगे। इसमें भी बहुत ही बढ़िया ब्रेकआउट आया है और वो आज ही के दिन ये ब्रेकआउट आया है, तो आप इसमें भी अपनी पोजीशन बनाने के बारे में सोच सकते हैं। रेजिस्टेंस क्रॉस करके 97 रुपीज़ के आसपास, 95 रुपीज़ के आसपास का रेजिस्टेंस था, वो तोड़ दिया है। तो स्टॉप लॉस कहाँ होगा? 95 रुपीज़ का स्टॉप लॉस होगा। इसका जो मुझे टारगेट दिखता है वो काफ़ी डीप टारगेट है, ऑलमोस्ट, अ, 130 का टारगेट मुझे दिखता है इसमें। तो इसमें भी आप अपनी पोजीशन बनाने के बारे में सोच सकते हैं। ये भी मेरी अभी तक होल्डिंग में नहीं है और मैंने अपनी स्विंग ट्रेडिंग, अ, आइडिया सिर्फ आपसे पहली पहली बार शेयर किया है। इसमें एक और पैटर्न बन रहा है जिसको बोलते हैं इनवर्स हेड एंड शोल्डर। ये आप देखेंगे, ये इनवर्स हेड एंड शोल्डर बोलते हैं इसको, जिसका कि आज ही क्रॉस हुआ है रेजिस्टेंस। तो आज के बहुत महत्व है। अगर ये कल ऊपर ही क्लोज होता है, 100 के ऊपर अगर आप खरीदेंगे, खरीदेंगे तो बहुत ही बढ़िया है। हालांकि अभी अभी रेजिस्टेंस इसने तोड़ा है, तो आप ज़रूर इसमें अपनी पोजीशन बनाने के बारे में सोच सकते हैं। Inverse head and shoulder is another very very strong, uh, indicator and pattern जहां पर बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिलते हैं। तो ये हमारे आज के चार स्टॉक हो जाते हैं। अगर आपने, अ, किसी भी पो-, पोजीशन आप बनाते हैं किसी भी स्टॉक में, मेरे चैनल पे सुझाए हुए किसी भी स्टॉक में आप अपनी पोजीशन बनाने से पहले आपने वित्तीय सलाहकार से ज़रूर सलाह ले लीजिएगा। सो, आज के लिए इतना ही। अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो क्विकली जाकर मेरा चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं। अगर आपके पास अभी तक Demat Account ही नहीं है तो डिस्क्रिप्शन में आप जाकर एंजल वन के थ्रू अपना Demat Account खुलवा सकते हैं और डायरेक्टली मेरे साथ कनेक्ट हो सकते हैं। सो, आज के लिए इतना ही। Thank you so much for watching this video.